तो दियर स्टुदेंट्स, वी हैव इस वेरी सिंपल कॉस्चन फ्रॉम रिफरेक्शन, 2017 का AMU 11th and Diploma Engineering Intense Test का कॉस्चन है, मैं कॉस्चन पढ़ रहा हूँ, यह जो फिगर बनी हुई है, यह जो लाइन ब्लाइक वाली है, यह इंटरफेस है, यह इंटरफेस लिखा हुआ नहीं है, लेकिन मैं आपको बढ़ा हूँ, इस इस दा इंटरफेस और यह मैंने जो रेड वाली लाइन बनाई है, दिस इस दा नार्मल, at the point of refraction, तो जो ray of light है, वो यह ब्लू वाली है, यह एंटर करती है, medium A से medium B पर इस point में, तो यह डाइग्राम बना हुआ है, refractive index of medium B, relative to medium A, refractive index पूचा है, medium B का, relative to A, means with respect to A, जिसको मैं अक्सर with respect to बोलता हूँ, यहाँ पर relative to medium A लिखा हुआ है, root 3 by 2, root 2 by root 3, 1 by root 2, and root 2, these are the four options, कौन साइज में correct है, आसान सवाल है, snail's law पर है, जब refraction हो रहा है, तो अगर medium B के अंदर यह कौन सी ray है, refractive ray है, this is refractive ray, तो जब refractive ray medium B के अंदर है, तो यह incidence, यह incidence ray है, तो यह angle of incidence है, this is, this 60 is important for us, कौन सा angle होता है, angle of incidence, incident ray और normal के बीच में जो angle होता है, यार रखिएगा, यह दोनों angle इन्हों ने बना दिये हैं, यह 60 पे बना दिया, यह 30 पे बना दिया, it makes a confusion for the students, के कौन सा angle ने, तो अब angle of incidence होगा, यह जो 60 है, जो incident ray और normal से मिलके बना है, angle of reflection कौन सा होगा, इतिवाग से angle of reflection यहाँ पर जो बना हुआ 45 है, और दूसरा angle भी 45 है, तो यहाँ अगर confusion हो भी जाता, तो कोई फरक नहीं पड़ता, तो कौन सा होगा, लेकिन यह वाला होगा यह, normal और refractive ray के बीच वाला angle होगा, ठीक, तो अगर हम refractive index of B निकाले, with respect to A, या relative to A, तो क्या होगा, वो होगा, sin of angle of I, divided by sin of angle of R, यह R कहाँ पर होना चाहिए, यह B में होना चाहिए, तो वो 45 यहाँ पर आ जाएगा, यह I कहाँ होना चाहिए, यह A में होना चाहिए, यह 60 हो जाएगा, तो क्या होगा, sin 60 degree divided by sin 45 degree, is it or not, ठीक, sin 60 divided by sin 45, this will give you the answer, और the refractive index of medium B, relative to medium A, देखते हैं इसको क्या होता है, sin 60 किसके बरावर होता है, sin 60 होता है, root 3 by 2, तो इसको हम लग देंगे, root 3 by 2, divided by main division का निशान ये वाला जो है, वो ये वाला, sin 45 किसके बरावर होता है, 1 by root 2, यह 4 चीज़े आ गई, इनको हल करने का तरीके 2 है, एक यह सबसे नीचे वाली quantity को सबसे उबर वाली quantity से multiply कर दीजिए, और बीच की जो quantity इसको multiply कर दीजिए, तो ये जो आएगा, वो आजाएगा, root 2 multiplied by root 3 divided by 2, अब देखिए, ऐसा कोई answer यहाँ देख नहीं रखा, यह हो जाएगा, root 6 by 2, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको उपर लख रहा हूँ, अंडर root 2 into अंडर root 3 divided by 2 को मैं तोड़ लेता हूँ, अंडर root 2 into अंडर root 2, एक अंडर root 2, अंडर root 2 से कट जाएगा, अंडर root 3 divided by अंडर root 2, इस will give you the answer, क्या ये दे रखा है, yes, it is given to you, the answer is A, तो in this way we solve this kind of problem, बहुत आसान problem थी, बहुत ही simple, ओके इसको note कर लिए,